हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका स्वागत करती हूँ total tips by Vanshika channel में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ इस वीडियो में कि अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं और बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है, बाल सफ़ेद बालों की समस्या हो गई है, बाल रूखे सूखे बेजान हो गए हैं, मॉइस्चराइज नहीं है, तो फ्रेंड्स आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं आपके साथ बहुत ही बेहतरीन यानी कि हाँ, घरेलू नुस्खा लेकर के आई हूँ, जिसे आप यूज़ करोगे तो आपके बालों की ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से होगी, बाल लंबे काले घने मजबूत होंगे और स्कैल्प में खुजली जैसी समस्या भी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो इसे बनाने के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ओरिजिनल एलोवेरा जेल लेना है। फ्रेंड्स ओरिजिनल एलोवेरा जेल जो होता है फ्रेंड्स, ये हमारे सौंदर्य के साथ साथ ये हमारे बालों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इससे हमारे बालों को मॉइस्चराइज मिलता है और ये हमारे स्कैल्प में खुजली यानी कि डैमेज बालों को भी अच्छे से रिपेयर करता है और बालों को बढ़ने में मदद करता है। बालों की ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से होती है इससे और ये हमारे दो मुँहे बालों की समस्याओं को भी हमेशा के लिए ख़त्म करता है, क्योंकि फ्रेंड्स एलोवेरा जेल में ना विटामिन्स और अमीनो एसिड और बहुत सारे खनिज होते हैं जो हमारे बालों की ग्रोथ को काफ़ी तेज़ी से करते हैं और हमारे स्कैल्प में खुजली यानी इन्फेक्शन जैसी समस्याओं को भी हमेशा के लिए ख़त्म करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे आपको दूसरी चीज़ लेनी है कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल जो होता है फ्रेंड्स, ये हमारे बालों के लिए बहुत ही बेहतरीन एक hair ऑयल है, जो कि आपको इसको ना अपने एलोवेरा जेल में लगभग दो से तीन बूंद इसकी ऐड करनी है। इसकी दो से तीन बूंद ही आपके बालों के लिए एक रामबाण औषधि की तरह काम करेंगी। इससे आपके बाल जो हैं मॉइस्चराइज तो होंगे ही, साथ ही साथ आपके बालों का झड़ना टूटना हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग hair ऑयल है। इससे जो है बालों की ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से होती है और हेयर फॉल कम होता है और इससे बाल ब्लैक हो जाते हैं यानी कि काले हो जाते हैं, सफ़ेद बालों की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स मैं आपके साथ ऐसी ही नई नई वीडियो लेके आती रहती हूँ, तो आप मेरी वीडियो को एंड तक पूरा देखा करो और वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को like और चैनल को subscribe करना है फ्रेंड्स। तो अब आप मैं आपको आगे इसका यूज़ बताऊंगी। आ, आपको ना इसका यूज़ हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर करना है। अपने hair को अच्छे से किसी भी माइल्ड शैम्पू से वॉश कर लेना है। उसके बाद इसे अपने hair में यानी कि स्कैल्प में hair मास्क की तरह इसका अप्लाई करना है। अच्छे से फिंगर से अपने स्कैल्प में लगाना है, पंद्रह से तीस मिनट रखना है, फिर अपने hair को वॉश कर लेना है।